हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी लोग? उम्मीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के पेज नंबर 209 के इंटेक्स क्वेश्चन से रिलेटेड सारे के सारे सॉल्यूशंस के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। फिलहाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन क्या है। On what factor does the resistance of a conductor depend, यानी कि किस किस फैक्टर पे किसी भी conductor का रेसिस्टेंस जो है depend करता है। तो ये आपने ऑलरेडी चैप्टर में पढ़ रखा है कि टोटल चार चीजों पे वो depend करता है। सबसे पहला होता है लेंथ ऑफ द conductor. अगर आप देखना चाहो तो जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, है ना, यानी लेंथ इंक्रीज करोगे और आपका रेसिस्टेंस जो है वो भी इंक्रीज करेगा, लेंथ डिक्रीज करोगे रेसिस्टेंस भी डिक्रीज करेगा। फिर है area of cross section of the conductor, ये इससे कैसे प्रोपोर्शनल होता है, दैट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, R is inversely proportional to A, ठीक है। फिर हमारे पास क्या होता है कि नेचर ऑफ द मटेरियल पे depend करता है और टेम्परेचर ऑफ द conductor पे depend करता है। तो ये सारे के सारे पार्ट्स जो है वो आपको बहुत अच्छे तरीके से याद रख लेना है, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू देखो क्या है, will current flow more easily more easily through a thick wire और a thin wire of the same material, है ना। तो क्योंकि अभी कुछ देर पहले हमने देखा था कि रेसिस्टेंस जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसका, एरिया का। एरिया का क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि एरिया, एरिया हमारा जितना कम रहेगा रेसिस्टेंस उतना ज्यादा होगा, और रेसिस्टेंस अगर हमारा ज्यादा हो गया तो इस केस में करंट का जो फ्लो होगा ना, जो करंट फ्लो करेगा वो तो कम करेगा, है ना। क्या करेगा, कम करंट फ्लो करता हुआ आपको नजर आएगा। रीजन क्या है कि रेसिस्टेंस ज्यादा है, रेसिस्टेंस मतलब रोकने वाला ज्यादा है, तो अगर रोकने वाला ज्यादा है तो करंट को फ्लो नहीं होने देगा, इसलिए करंट क्या होगा, कम फ्लो करेगा। अगर आप बोलो कि अभी हमने देखा आर जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ए के, अगर इस बार एरिया ज्यादा हुआ, एरिया ज्यादा मतलब क्या हो गया कि अगर उसका थिकनेस ज्यादा है, है ना, रेडियस पे ही depend करता है ना। जैसे अगर हम एक वायर ले तो वायर को अगर सर्कुलर सपोज्ड करें, होता भी सर्कुलर ही है, तो वो एक्चुअल में क्या होगा, रेडियस पे ही तो depend करेगा। यानी कि अगर थिकनेस ज्यादा है, मोटाई अगर उसका ज्यादा है, इसका मतलब रेसिस्टेंस क्या होगा, कम होगा। और अगर रेसिस्टेंस कम हुआ, इसका मतलब वहां से करंट जब कम करेगा फ्लो या ज्यादा करेगा, बिल्कुल वहां से ज्यादा करंट जो है वो हमारा फ्लो करेगा, ठीक है। तो बस अगर कोई आ, हमारे पास सेम मटेरियल का है, अगर थिकर बॉडी का है, थिक वायर है, तो उस केस में वहां पर करंट जो है वहां इजिली फ्लो होता हुआ आपको नजर आएगा, ठीक है। तो सिंपल फॉर्म में हम लोग लिख देंगे क्या, the current flow more easily through a thick wire, है ना, then through a thin wire of the same material when connected in the same source, है ना। अगर सेम सोर्स से अगर आप कनेक्ट करते हो तो थिक वायर से ज्यादा करंट आपको फ्लो होता हुआ देखने को मिलेगा। क्यों? This is due to the fact that the resistance of a wire is inversely proportional to square of the diameter. अब आप सोचोगे सर ये क्या आपने बता दिया, square of the diameter, diameter के स्क्वायर के इक्वल होगा, ये क्या बात हुआ, थोड़ा इसको समझा दो एक बार, ठीक है। चलो देखो सिंपल फॉर्म है ये हमारा, जो अभी हमने पढ़ रखा है बस उसी के बारे में है, बस डायमीटर से रिलेटेड है, है ना। जैसे देखो अगर मैं आपको बात करूं कि जो, अ, रेसिस्टेंस होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसका, एरिया का, है ना। तो इस बेसिस पे आप बोल सकते हो कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा क्योंकि सर्कुलर है, सर्कुलर है तो क्या होगा, पाई आर स्क्वायर, यही ना होता है, यानी कि रेडियस के भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। या फिर अगर रेडियस को डायमीटर में आप कन्वर्ट करो तो R is inversely proportional to one by pi, और आर का, आर का वैल्यू क्या होता है, D by two, D by two इसका स्क्वायर, है ना। तो सिंपल फॉर्म में क्या हो जाएगा, आर जो होगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा वन बाई पाई, है ना, वन बाई पाई डी का स्क्वायर, डी स्क्वायर हो गया और बाई कितना, फोर, बाई फोर कितना हो गया, बाई फोर। अब यहाँ पर ये वाला पार्ट आपका कांस्टेंट है, ये भी पार्ट कांस्टेंट है, तो सिंपल फॉर्म में लिख सकते हो कि आर जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा डी स्क्वायर के। बोलो लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो? बाकी दोनों पार्ट तो कांस्टेंट है ना भाई, कांस्टेंट को हम लोग नहीं लेते हैं, है ना। जब भी प्रोपोर्शनैलिटी और, अ, इनवर्सली प्रोपोर्शनैलिटी के बारे में बात करते हैं ना, तो उस केस में, अ, फोर या फिर जो हमारे पास कांस्टेंट नंबर है उसको कभी हम लोग नहीं कंसिडर करते। तो वही चीज हमें यहां पर दिया है। आप सिंपल फॉर्म में यह भी बता सकते हो कि inversely proportional to area. The thick wire has greater diameter, जो थिक वायर होगा, मोटा वायर होगा, उसका डायमीटर ज्यादा होगा, ये तो आपको पता भी है। Hence the lesser resistance making the current to flow through more easily. On the other hand a thin wire has a smaller diameter and hence greater resistance to flow of current through it. ठीक है, यानी कि वहां ज्यादा रेसिस्टेंस होगा, करंट कम फ्लो होगा, इसीलिए हमेशा थिक वायर यूज किया जाता है। अगर आप देखो ना कि अगर कोई मिल है जो आटा चक्की वाला है, है ना, जो आटा पीसता है ना मेनली सिंपल फॉर्म में, तो अगर उसमें आप जाओगे, अगर वो इलेक्ट्रिसिटी से चलता होगा ना, देखोगे बहुत मोटा मोटा वायर यूज करता है। आप सिंपल फॉर्म में देख सकते हो कि अगर एक बल्ब जलाना है तो वो वायर देखो एकदम पतला सा वायर होगा, लेकिन अगर टीवी चलाना है तो उस केस में उसका वायर देखोगे, एसी का वायर देखोगे तो वो मोटा होगा। क्यों? क्योंकि वहां ज्यादा करंट चाहिए, और अगर ज्यादा करंट चाहिए तो रेसिस्टेंस हमें क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। और रेसिस्टेंस हम लोग कम कैसे करेंगे, वायर को मोटा करके, थिक करके। ठीक है, जिसको ज्यादा करंट चाहिए होता ना, सबका देखियो कि उस सब का जो वायर होता है मोटा मोटा होता है। ठीक है, आई होप कि सारा का सारा पार्ट आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। ठीक है, आ जाओ थर्ड क्वेश्चन पे चलो।
Let the resistance of an electric component remains constant, ठीक है, यानी कि रेसिस्टेंस को हम लोग क्या करते हैं, कांस्टेंट करते हैं, ठीक है, रेसिस्टेंस को कांस्टेंट कर दिया। While the potential difference across the two ends of the component decreases to half. अच्छा, उसके साथ साथ हम लोग potential difference यानी वी को क्या कर दे रहे हैं, हाफ कर दे रहे हैं। What will changes in the current, ठीक है, तो करंट में क्या चेंजेस होगा, इसके लिए हमें ना एक रिलेशन के बेसिस पे इसको हमें समझना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर स्पेस बना लेता हूं ताकि हम लोग अच्छे तरीके से इसको समझ सकें, ठीक है। हमने फॉर्मूला पढ़ रहा है, ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या होता है, V equals to I R, यही पढ़ रखा है हमने फॉर्मूला, है ना। अगर आर को आप कांस्टेंट कर देते हो, आर को क्या करते हो, कांस्टेंट कर देते हो, तो आप सिंपल फॉर्म में बोल सकते हो V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा आई के। V क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा आई के। सिंपल फॉर्म में यही बोल सकते हो ना। और ओम्स लॉ का स्टार्टिंग भी ऐसे ही होता है कि V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आई के, या फिर I डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वी के, ऐसे नहीं स्टार्ट करते हो। तो सिंपल फॉर्म में हमें देखो क्या दिया हुआ है कि अगर potential difference को डिक्रीज कर देते हो कितना तक, half of its former value, यानी कि अगर potential difference को आप हाफ कर देते हो तो करंट क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ये भी तो हाफ हो जाएगा, ये भी तो हाफ हो जाएगा। तो सिंपल फॉर्म में हम लोग लिख देंगे कि current through the component will decreases to half of its former value, वो भी क्या हो जाएगा, करंट जो है ना वो भी हमारा हाफ होता हुआ हमें नजर आएगा, ठीक है। आई होप कि ये पार्ट भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं। Why are coils of electric toaster और electric iron made of an alloy rather than a pure metal, यानी कि जो इलेक्ट्रिक टोस्टर होता है, है ना, जिसे चेक किया जाता है कि इलेक्ट्रिसिटी वहां से फ्लो कर रहा है या नहीं किया जा कर रहा है, ठीक है। और इलेक्ट्रिक iron जो होता है वो एक्चुअल में एलॉय का बना होता है, ना कि एक प्योर metal का, उसका जो कॉइल होता है ना, सिंपल फॉर्म में कॉइल के बारे में बात हो रहा है। इसके लिए बहुत सारे रीजन हम लोग दे सकते हैं। सिंपल फॉर्म में हमारे पास क्या होगा कि कॉइल और हीटिंग एलिमेंट, उसका क्या होता है कि जैसे टोस्टर हो गया या फिर हमारा इलेक्ट्रिक iron होगा, ये एलॉय का बना होता है ना कि प्योर metal का। रीजन होता है कि जो एलॉय होता है ना उसका बहुत ज्यादा रजिस्टिविटी हमें देखने को मिलता है, है ना, बहुत ज्यादा रजिस्टिविटी। रजिस्टिविटी के बारे में अगर हम लोग एक चीज बात कर लें यहां पर तो ज्यादा अच्छा लगेगा हमें, है ना। जैसे आपको रेसिस्टेंस का फॉर्मूला पता है, पता है क्या रेसिस्टेंस का formula? R equals to formula होता है रो एल बाई ए, यही होता है फॉर्मूला, बोलो यही फॉर्मूला होता है। तो यहां से अगर मैं आपको बोलूं तो आप बोल सकते हो कि आर जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल है रो का, यानी कि अगर रेसिस्टेंस ज्यादा है अगर सॉरी रेजिस्टिविटी ज्यादा है तो रेसिस्टेंस भी क्या होगा, ज्यादा होगा, बोल सकते हो ना आप, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो अगर रेजिस्टिविटी ज्यादा होगा तो रेजिस्टेंस भी पक्का है कि ज्यादा होगा। तो अगर हमें इलेक्ट्रिक टोस्टर बनाना है, इलेक्ट्रिक iron बनाना है, उसमें क्या होता है, हीटिंग एलिमेंट होता है, यानी कि ज्यादा हीट हो, ज्यादा हीट हो इसका मतलब वहां से इलेक्ट्रिसिटी पास करे लेकिन उसका रेसिस्टेंस ज्यादा हो, है ना। रेसिस्टेंस ज्यादा होगा तो वो क्या होगा, उसके बीच में बहुत ज्यादा, जैसे अगर आप ये दो अपने पाम को पकड़ते हो, ठीक है, अपने दोनों जो आपका हाथ है उसको लेते हो और रगड़ते हो, तो उस केस में क्या होता है, रेसिस्टेंस बहुत ज्यादा होता है। अगर आप जोर से एक दूसरे पे जोर लगा और घिसो तो और ज्यादा गर्मी होगा। तो सेम केस हमारा वही होता है कि अगर रेसिस्टेंस ज्यादा होगा ना, तो रेसिस्टेंस ज्यादा होने से हीटिंग एलिमेंट जो है वो मतलब हमारे पास जो एलिमेंट है ना वो हीट ज्यादा होना स्टार्ट हो जाएगा। और इसी कारण से हम लोग क्या करते हैं कि जो इलेक्ट्रिक iron होता है, जो टोस्टर होता है, या फिर जो नाइक्रोम वायर का जो हीटर बना होता है, उन सब के केसेस में हम लोग एलॉय का यूज करते हैं। रीजन है उसका कि एलॉय के पास क्या होता है, हायर रेजिस्टिविटी होता है, और हायर रेजिस्टिविटी या फिर दूसरे फॉर्म में बोल सकते हो कि हाई रेसिस्टेंस होता है, जिसके कारण वो ज्यादा गर्म होता है और उसी गर्मी का हम लोग फायदा उठा लेते हैं। या तो मतलब गर्मी के दिन में धूप के लिए खाना पकाने के लिए आप बोल सकते हो, या फिर हम लोग कपड़े को ठीक करने के लिए हम लोग उसका यूज कर लेते हैं। उसके साथ साथ an alloy does not go oxidation, मतलब ऑक्सीडेशन नहीं करता। याद करो चैप्टर नंबर वन, ऑक्सीडेशन होने से क्या हो जाता था कि कोरोड जल्दी हो जाता था, बट ये क्या होता है, कोरोड ही नहीं होता। जब उसको हाई टेम्परेचर भी प्रोवाइड कर दो फिर भी वो जल्दी कोरोड नहीं होगा, और ये हमारे लिए तो बहुत अच्छी बात है। तो यही दो रीजंस आप सिंपल फॉर्म में यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। आ जाओ अगला क्वेश्चन पे चला जाए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो क्या है, use the data in the table on the page 23 of this book to answer the following. हमने ये टेबल जो है सिंपल फॉर्म में यहाँ पर उठा रखा है, ठीक है। तो अब आ जाओ नीचे, हम लोग कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं उसके बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन हमारे पास क्या है, which among the following iron और mercury, ठीक है, iron है यानी कि एफी है और उसके साथ साथ एच जी यानी कि mercury है, ठीक है, बेटर conductor. अब conductor के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, रेसिस्टेंस कम होना चाहिए। ये बात से तो आप हमारे एग्री करते हो ना कि अगर रेसिस्टेंस कम होगा तो उस बेसिस पे आप बता सकते हो कि कौन कौन सा था, एक सेकंड, iron और mercury था, ठीक है। इस बेसिस पे आप ये तो बता सकते हो ना कि हमारे पास रेसिस्टेंस अगर कम हुआ तो रेसिस्टेंस कम होगा तो conductor ज्यादा होगा, है ना। और रेसिस्टेंस अभी आपने कुछ देर पहले देखा कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रेजिस्टिविटी के, यानी कि अगर रेजिस्टिविटी भी कम हुआ तो फिर हम लोग बोल सकते हैं क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रेसिस्टेंस कम मतलब रेजिस्टिविटी कम, यानी कि इसमें आपको ढूंढना है जिसमें आपको कम रेजिस्टिविटी देखने को मिलेगा, समझो कि उन दोनों में वो ज्यादा conductor आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो हमारे पास iron है, ये देखो आपका iron है, और दूसरा आपका पास mercury है। mercury कहाँ है, यहां पर देखो है। तो ये दोनों के पास ढूंढना है कि कम रेजिस्टिविटी किसके पास है। पावर देख लो पहले, ten to the power minus eight है, ten to the power minus eight है, यानी दोनों के तो बराबर हैं, बट depend करेगा किस पे, ये न्यूमेरिकल वैल्यू पे, है ना, न्यूमेरिकल वैल्यू पे कि जिसका कम होगा, सुनो मेरी बात फिर से, जिसका कम होगा उसका कंडक्टिविटी ज्यादा होगा, है ना, उसका वो उतना ज्यादा conductor होगा। तो 94 और 10 में बच्चा भी बता देगा कि 10 जो है कम होता है, यानी कि इसका कंडक्टिविटी क्या होगा, वो हमें ज्यादा देखने को मिलेगा। ठीक है, सिंपल फॉर्म में था ये, आप देखकर आराम से बता सकते हो। ठीक है, तो हम लोग वो सिंपल फॉर्म में इसका आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, इसको पहले मैं रब कर देता हूं। ठीक है, the electrical resistance of iron इतना whereas then mercury is इतना, since the resistivity of iron is less than mercury, है ना, उससे कम था, इसीलिए हमने बोला कि iron जो है वो बेटर conductor है कंपेयर टू mercury. ठीक है, सिंपल फॉर्म में आपको आंसर दे देना था। बी पार्ट में आओ, बी पार्ट में आपको क्या दिया हुआ है, which material is the best conductor, है ना, यानी कि कौन सा मटेरियल बेस्ट conductor है, तो जिसका सबसे लो रेजिस्टिविटी होगा वही तो सबसे बेस्ट conductor होगा। ढूंढो किसका है, सबसे ऊपर में कौन बिलोंग करता है, तो आप बोलोगे सर सिल्वर सबसे ऊपर बिलोंग करता है और सबसे कम इसी का रेजिस्टिविटी है। यही रीजन होता है कि ये से हमें बोलते हैं कि best conductor of electricity. Chapter number 3 में भी आपने metal non metal अगर आपने पढ़ रखा होगा तो उसमें भी आपने देखा होगा कि सिल्वर जो होता है वो बेस्ट conductor of electricity होता है। ठीक है, तो सिंपल फॉर्म में इसका जो है आप आंसर तो कर ही सकते हो। आ जाओ देख लो क्या है कि which material best conductor, तो सिंपल फॉर्म में आपने इसका आंसर क्या लिखा है कि silver metal has the lowest electrical resistivity, इसीलिए ये क्या होगा, बेस्ट conductor of electricity आपको देखने को मिलेगा। तो यहां पर सारे के सारे क्वेश्चंस भी हमारे क्या होते हैं, कंप्लीट होते हैं। I hope कि सारा का सारा क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक और इंटेक्स क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के साथ। अगर आपको किसी क्वेश्चंस में प्रॉब्लम होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताओगे।